गूड एवनिंग एवरिवन आज हम लोग पंचायती राज को पढ़ेंगे और पंचायती राज से हमारे एक्जाम में दो कोईश्चन आते ही आते हैं तो आप ये वीडियो स्किप बलकुल मत करिएगा और वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो को लाइक सस्क्राइ बलकी ज्यारे जरूर करीये जिससे आप फुल्के डिशी वीजियो कोजयda वीडियो पूसे चली ए छुट बलकुण के पीजियो को पढ़ते हैं कि सबसे पहले हम यह जानने लेते हैं जो नरतीयो दो सब्दसे मिलकर बनाए नमसर्ब जिसमें पंचायती से आसर है पंच का फैसला तथा राज से ताथ परे है शाशन ठीक है पंच का फैसला और शाशन अर्ठार पंचों का शाशन ही हमारा पंचायती राज कहलाता है और पंचायती राज को किस ने मतलब इत्म प्रमुक्ता दी है? जो महत्मा गांदी जी ये नै उन्होंने भारत में राजनिती प्रडाली की रुपे पंचायती राज को मौहत्वपूर बताया है ठीक है, यह था हमारा पंचायती राजय किसे कहते है सब्सक्राइब और मुंस हो भूरियो कांत ँमया है अंग्रेंव को सब्सक्राइब है और हेस्टिंग महतनुर्द आखेय हैं लाइनन व में घंगल कांत भाघ्ण से वह सब्सक्राइब गल्रु निनल्स Кांत iç तो क्यव मैं न सभू धूं स्वत्षासी गर्डाज है जो लाड हैस्टिंग था उसने ये बुला कि जितने भी हमारा गाव है वो स्वत्षासी है ठीक है ये किसने बुला है लाड हैस्टिंग ने किसने बुला है लाड हैस्टिंग ने और इसने लाड हैस्टिंग अंग्रेजियों का गवर्नर जनरल कब था 1830 इस्वी में या गवर्नर जनरल था समुदाइक विकास योजना की सुरुवात कब की गई थी समुदाइक विकास की योजना की सुदाद 2 अक्तुबर 1952 में की गई थी यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह एकसर कोईशन पूछा जाता है 2013-2018 में भी यह कोईशन पूछा गया है ठीक है अब नेक्स हमारा है समाजिक संगठन हमारा समाजिक संगठन क्या होता है समाजिक संगटन जो है वो दो प्रकार के होते हैं एक अपचारिक संगटन होता है और एक अनपचारिक संगटन होता है अपचारिक संगटन हमारा क्या होता है संसाएं होती है और संग होते हैं संसाएं से तत पर क्या है कि ये विमानों की प्रमुक अवस्थाक्ताओं की पूर इसको हमारा समस्था होते हैं कि want बिमार होते हैं तो ऊस्पताल में जाते हैं बच्चे पढ़ने श्कूल में ही जाते हैं पैसे कले इन दिन बैंक में ही करते हैं, अपनी सेविंग्स हम लोग बैंक में रखते हैं, और अपनी समस्याओं को लेकर हम लोग पंचायद के पास जाते हैं, तो यह सारी जो चीज़ें हैं सरसाएं, स्कूल, बैंक, अस्पताल, ग्राम, पंचायद, ट्यादी हमारी यह संसाएं हैं, ठीक हैं, नेक्स्ट हमारा क्या संग, संग क्या होता है, यह वो समाजिक संगटेन हैं, जो कुछ विशेस उद्देसों की पूर्टी के लिए समय के लिए बनाए जाते हैं, मतलब यह हमेशा के लिए न संग हो गया, भारत का सामाज, मनरोंजन, डल, विवक्त, मन्डल, बैगानिक समितियां, यह सारा संग हैं, ठीक है, यह संग हमारी रहायक अलब यह. यह हमारा था अपचारिक संगठन अब अनुपचारिक संगठन क्या होता है यह एक ताथमिक समू है जो लोगों को पराइसपरिक संपर्ख में आने से अपने आप ही बन जाते हैं जैसे कि च्वापाल समू किर्टन समू साथी समूू, कृड़ा समू, म üz enquanto खेलते वक्त, जब बच्चे एक साथ मिल जाते हैं, तो वो हमारा अनवशारी संगर्टन हो गया, साथी समू, हम लोग दोस्तों के साथ ub अपस बाट है कुछ लोग बैठते हैं, में कुछ सम्मून बना लेते हैं आफि साहस में खेलते हैं आफित गूंने चाहते हैं तो हमारा अनॉप चारिक समू हो गया अब बहुत आता है पंचाइटी याज तो पंचायटी याज सब्से पहले कब शुरू हुआ था इसकी सापना सबसे पहले 2 October 1959 में वह था खब वह था, 1959 में यह डेट आप जरूरी याद रखियेगा आपके कोईशन पूछे चाते हैं 2021 में यह कोईशन पूछे गए तो पंचाहिध राज की सापना कब हुई थी? 2 October 1969 में कब हुई थी? पान्चाइती रاجस्ट हुआ तो कि नागोर जीले में हुई थी या तो फिर आपका राजस्थान दिया रहेगा या फिर नागोर दिया तो आपका यह दोनों आपको याद रखना है नागो राजसान की नागो जीले में बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप बिल्कुल यह डेट इसका किसने किया है और यह कहां हुआ है पंचायती राज के सापना ठीक है पंचायती राज है हमारा त्री पढली के अंतरगा तीन लोग तांतिक संसाओं की सापना की गई थी सबसे पहला क्या है ग्राम अस्तर पर ग्राम पंचायत पर खंड पर पंचायत समिती जीला पर जीला परिशत ये तीन हमारा लोग तांसी संसाओं के सापना की गई थी पंचायती राजी की त्री सुत्रे पड़ाली अगर आपका आ सकता है त्री सुत्रे पड़ाली के नाम क्या है त्री सुत्रे पड़ाली के नाम आप पर याद रखिएगा ठीक है यही हमारा त्री सुत्रे पड़ाली ह इसको आपका question exam में पूछे जा सकते हैं कि तुरी इस्तरली पडाली कौन सी है तो आपके option में कोई एक नाम दिया जाए सकता है तो उसमें आपका तुरी इस्तरली पडाली आपको पैचानना होगा तो gram असर पर gram पंचाय से पकंड पंचाय समिती है जीला असर पर जीला हैं पंचायती राज से वंचित हैं कि कौन-कौन सा है मिघालय मिजोरम और नागालेंड यह भी question आपके exam में पूछे जा सकते हैं पिछले exam में पूछे गये हैं और यह question मैं बार-बार बोल रही हूं पंचायती राज बहुत ही important है पंचायत हमारे exam को लेके से question आते ही आते हैं और नेक्स हमारा है भारत में 24 अपरेल 1993 एक यादगा दिवस के रूप में सापित हो गया इस दिन भारती सविधान 73 संसोरी धारा लागू किया गया था जिसमें पंचायती राज संसा को सविधानिक स्टेट की संग्या दी थी आपसे इससे मतलब आपको दो question बन सकते है हैं कि 33 संसोरी धारा कब लागू किया गया था ठीक है तो 34 अपरेल 1993 में 33 संसोरी धारा लागू किया गया था या फिर एक question आपको और कर सकता है कि पंचायती राज संसा को सविधानिक स्टेट की संग्या कब दी गई थी तो पंचायती राज को सविधानिक स्टेट की संग् यहां दी गई थी कब दी गई थी 24 अप्रेल 1993 में ठीक है इस यह बहुत ही इंपोर्टेंट है यह आपका एक्जाम में पूछा जा सकता है 2017 में आपको पूछा गया था कि भाती सविदा संसोरी धारा कब लागू किया गया था यह दो जा सदर में पूछा गया था तो अब इससे जरूर यार रखिएगा ठीक है नेक्स हमारा है पंचायती राज की त्री सुत्री विवस्ता की पहली संसा है जो ग्राम अस्तर पर कामकार कर दीए सबसे पहली विवस्ता कौन सी है ग्राम असर पर ग्राम पंचायत और यह ग्राम पर कारी कर दीए इसमें ग्राम पंचायत की मुख्या को ही हम लोग प्रिधान कहते हैं जा ठीक्क्रान की संक्या संक्या ग्रान की जन संक्या के अधारपन इधायद होती है प्रसाशनिक अधिकारी की रूप में निक्त किये जाते हैं प्रखंड अस्तर पर पंचार समिती ठीक है दूसरा हमारा क्या है प्रखंड अस्तर पर पंचार समिती इसमें है तहसील तालुका या प्रखंड अस्तर पर पंचार समिती की सापना की गई और इसको हम लोग विकास खंड भी कहते हैं इसको विकास खंड की नाम से भी जाना ज होते हैं तिकिविष के सद्धी सो का चुना 500 के लिए होते है अध्यच अथ्वा प्रखंड प्रमुक इसक dewग होता है ठीक है कि नेक्स्ट हमारा क्या है जीला अशरप सबसे कि सबसे हैं जीले पर पहर्यंद कर जी लाइस्तर पर कार्य करती है ठीक है केला जो आसाम में इसे हम लोग जो हमारा आसाम है ये उच्छ सब्सक्राइब और सब्सक्तर पर जिला परदस परिशद के चुना जाता है ठीक है और यह जो जिला परिशद है यह जनता के मतदान के द्वारा चुना जाता है ठीक है जिला परदस परिशद का जो अध्याच होता है वो जिला धीस या पर जिला मेजिस्ट कर लाता है ठीक है क्या कहते है इसको जिला धीस या जिला मजिस्टिट ठीक है आज के लिए बस इतना ही हमाने आज पूरा पंचायती राज जो है कवर कर लिया है और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे एक्जाम को लेकि तो आप इसे बिल्कुल भी इग्नूर मत करिएगा इस टॉपिक को अच्छे से पढ़िए कैसे एक्जामी कोश्चन आते हैं उस पर भी वीडियो में बनाऊंगी तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइज सब्सक्राइब शेयर जरूर करिएगा अगर कोई भी आपको कंफ्यूजन हो या फिर कुछ भी पूछना हो तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ जड़ एक ते हैं